नमस्कार, मैं राठौर विचित्रमणि सिंह। Article 19 पर आज से राजनीतिक घटनाओं पर एक नई सीरीज के साथ मैं हाजिर हूं। वैसी सियासी दास्तां जिन्हें सुनकर आप दंग रह जाएंगे, वो कहानियां जिनमें भारत का राजनीतिक इतिहास समाया है, जो कहानियां आज भी देश की राजनीति का रुख मोड़ सकती हैं, जो सुनने में जितनी दिलचस्प हैं उतना ही उनका असर देश के भविष्य पर, देश के मुस्तकबिल पर और ज़्यादा पड़ेगा। Article 19 की ये एक नई पहल है और दोस्तों, इस पहल की शुरुआत में हम आपको बिहार ले चलते हैं। वो पहला नेता, पहला पूर्व सांसद और पहला पूर्व विधायक जिसको फांसी की सजा हुई, वो नेता जिसके पुरखों ने आज़ादी की लड़ाई लड़ी, लेकिन उसी आज़ादी को उसने कुचलने का एक ऐसा सिलसिला रचा जिसके किस्से सुनकर कानून भी सिहर उठा। आज़ादी के मर्म को उसने बंदूक की नोक पर टांग दिया। आखिर कैसे एक नौजवान बन गया आनंद मोहन? आनंद मोहन यानी बाहुबली, यानी डॉन, यानी गैंगस्टर, यानी रॉबिनहुड और राजनीति में अपराध का जीता जागता चेहरा। उसी आनंद मोहन की कहानी मैं आपको सुनाने जा रहा हूं। ये बात 1978 की है। देश में जनता पार्टी की सरकार थी। आज़ादी के 30 साल बाद हिंदुस्तान ने सत्ता परिवर्तन देखा था। मोरारजी देसाई देश के प्रधानमंत्री थे। वो एक चुनावी सभा को संबोधित करने के लिए बिहार दौरे पर थे। उनका हेलीकॉप्टर सहरसा में उतरा। वो मंच पर पहुंचे ही थे कि 23-24 साल के एक नौजवान ने अपनी काली कमीज निकाली और एक झंडे के रूप में, विरोध के झंडे के रूप में उसे घुमाने लगा। मंच पर भाषण दे रहे मोरारजी देसाई हक्के बक्के रह गए। उन्हें इस दृश्य पर यकीन नहीं हुआ। आखिर वो इंदिरा गांधी को उखाड़ फेंकने वाले सरकार के मुखिया थे। उस नौजवान का नाम था दोस्तों आनंद मोहन सिंह। पुलिस आई और उसे पकड़ कर ले गई। आनंद मोहन को ये बात बुरी तरह चुभ गई थी कि सुरक्षा के नाम पर प्रधानमंत्री और आम लोगों के बीच ये बांस बल्ले की दूरी क्यों है। ये राजनीति से आनंद मोहन का पहला सीधा परिचय था। आपको लगेगा कि कितनी समाजवादी सोच से भरा रहा होगा वो नौजवान, लेकिन किसको पता था कि ये नौजवान खुद बंदूकों के साए में राजनीति का नया अपराध शास्त्र लिखेगा, और वो भी मुश्किल से एक दशक बाद ही। जनता पार्टी वाले प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई को काला झंडा दिखाने वाले आनंद मोहन जनता पार्टी के अध्यक्ष रहे पूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर के नाम का झंडा उठाते रहे।
1990 के दशक में बिहार में दो बाहुबली तेजी से उभरे, एक आनंद मोहन और दूसरे पप्पू यादव। चंद्रशेखर जनता दल में आनंद मोहन को टिकट दिलाने में कामयाब रहे, ये 1990 की बात है। लेकिन लालू यादव पप्पू यादव को टिकट नहीं दिला पाए। बिहार में जनता दल संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष थे रघुनाथ झा, वो चंद्रशेखर खेमे से आते थे। उन्होंने महिषी सीट से आनंद मोहन को टिकट दिया और आनंद मोहन पहली बार में ही बासठ हजार से ज़्यादा वोटों से चुनाव जीतकर विधानसभा में आ गए। उधर पप्पू यादव को टिकट नहीं मिला तो वे निर्दलीय ही मैदान में उतरे और जीत कर आ गए। दोनों की लड़ाई उन्नीस सौ इक्यानवे में मधेपुरा में हुए उपचुनाव में चरम पर पहुंच चुकी थी। इसके पीछे भी एक गजब की कहानी है। बात यह हुई कि उन्नीस सौ इक्यानवे में मधेपुरा से लोकसभा की सांसद चुनी गई राजकुमारी देवी का देहांत हो गया। नवंबर में उसी साल उपचुनाव हुआ तो जनता दल ने शरद यादव को मैदान में उतारा। शरद यादव बदायूं से लोकसभा का चुनाव हार गए थे, जिस पर उन्होंने कहा कि मुलायम सिंह यादव ने उनको हरवाया है। ये किस्सा मैं फिर कभी सुनाऊंगा। अभी आनंद मोहन पर ही फोकस करते हैं। आनंद मोहन मंडल आयोग के कट्टर वाले विरोधी थे। वो जनता दल के विधायक जरूर थे, लेकिन अपनी ही पार्टी का मधेपुरा में विरोध शुरू कर दिया। वो विरोध शरद यादव से ज़्यादा लालू यादव का था और तब तक लालू यादव का पूरा संरक्षण पप्पू यादव को मिल चुका था। पप्पू यादव ने आरोप लगाया कि उस उपचुनाव में मधेपुरा में लालू यादव की सभा होने वाली थी। उसी दौरान शहर के कई दुकानों, दफ्तरों में आनंद मोहन के समर्थकों ने आग लगा दी। पप्पू यादव के मुताबिक पता चला कि बगल के एक गांव में कुछ लोगों के घर जला दिए गए हैं। वो हालात का जायजा लेने के लिए पहुंचे। पप्पू यादव ने यहां तक कहा था कि वहां पहुंचते ही उन पर गोलियां चलाई गईं, जिसमें उनके तीन समर्थक मारे गए। इसकी प्रतिक्रिया ये हुई कि मुरलीगंज में एक सभा करके जब आनंद मोहन मधेपुरा लौट रहे थे तो जानकी नगर के पास उन पर गोलियां बरसाई गईं, जिसमें आनंद मोहन के दो कार्यकर्ता मारे गए। एक घायल कार्यकर्ता ने पप्पू यादव और 11 लोगों पर मामला दर्ज कराया। इस खूनी जंग ने आनंद मोहन और पप्पू यादव के लिए मधेपुरा को एक नया कुरुक्षेत्र बना दिया। तब की मशहूर राजनीतिक पत्रिका माया ने इस घटना के बाद कवर स्टोरी बनाई थी। इसके मुख पृष्ठ पर जो तस्वीर छपी थी उसमें आनंद मोहन कुर्सी पर बैठकर हाथ में बंदूक थामे हुए थे और पत्रिका ने हेडर लिखा था, ये बिहार है। उसका फोटोग्राफर जब फोटो लेने के लिए आनंद मोहन के पचगछिया गांव में पहुंचा तो उसकी आंखों पर काली पट्टी बांधकर उस जगह पर ले जाया गया जहां आनंद मोहन ठहरे थे। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि बिहार में आनंद मोहन के सामने पुलिस की और सरकार की हैसियत क्या थी। खुद एक दबंग मुख्यमंत्री होने के बावजूद लालू यादव ने पूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर से कहा कि वह आनंद मोहन को रोकें।
आप इस बात पर हैरान हो सकते हैं कि चंद्रशेखर ने आनंद मोहन को समझाने से साफ मना कर दिया। चंद्रशेखर से याद आया कि एक बार रांची और पटना से निकलने वाले एक अखबार में आनंद मोहन के खिलाफ कुछ छप गया। अब छप गया तो सांसद हो चुके आनंद मोहन गुस्से में लाव लश्कर के साथ अखबार के दफ्तर पहुंच गए। वे संपादक को तलाश कर रहे थे, तभी उन्हें पता चला कि अरे वो संपादक जी भी चंद्रशेखर के ही करीबी हैं, जिनका चेला आनंद मोहन खुद को मानते थे। अब इसके बाद का किस्सा पलट गया और ये हुआ कि जिस संपादक को वो सबक सिखाने आए थे उससे माफी मांग कर लौटे। दोस्तों, उन्नीस सौ तिरानवे में आनंद मोहन ने अपनी नई पार्टी बना ली, बिहार पीपुल्स पार्टी, और अब उनका इरादा सीधे लालू यादव से लोहा लेने का था। उन्नीस सौ चौरानवे में वैशाली लोकसभा सीट पर उपचुनाव हुआ तो लालू ने जनता दल की तरफ से बिहार के दिग्गज राजपूत नेता पूर्व मुख्यमंत्री सत्येंद्र नारायण सिन्हा की पत्नी किशोरी सिन्हा को उतारा। आनंद मोहन ने उनके मुकाबले में अपनी पार्टी से अपनी 27 साल की पत्नी लवली आनंद को मैदान में खड़ा किया। वैशाली में राजपूतों और भूमिहारों में हमेशा 36 का आंकड़ा रहता है, लेकिन मामला लालू यादव से मुकाबले का था तो राजपूतों और भूमिहारों ने लवली आनंद को जिताने के लिए सारी दुश्मनी भुला दी, यानी दुश्मन का दुश्मन दोस्त। सबको लगा कि राजपूत और भूमिहार के मिल जाने से लालू का वैशाली में डब्बा गोल हो गया, क्योंकि लवली आनंद चुनाव जीत गई थी। उस जीत के बाद मुजफ्फरपुर में आनंद मोहन पूरे ताव के साथ आए और ये कहा कि छह महीने बाद बिहार का मैं CM हूँ। आनंद मोहन का इशारा उन्नीस सौ पंचानवे की शुरुआत में होने वाले बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर था। एक उपचुनाव की जीत से आनंद मोहन इस कदर हवा में उड़ने लगे कि लालू यादव की राजनीतिक हैसियत को समझने की नज़र ही खो बैठे। वो भूल गए थे कि वैशाली की जीत सिर्फ राजपूतों और भूमिहारों का मेल भर नहीं थी, बल्कि उसके पीछे जनता दल के ही एक और बड़े नेता की खामोश और गुप्त भूमिका थी, और वो नेता थे नीतीश कुमार, बिहार की सत्ता पर सबसे ज़्यादा समय तक राज करने वाले मुख्यमंत्री। वही नीतीश जिन्होंने जेल मैनुअल बदलकर आनंद मोहन की रिहाई का रास्ता साफ करके सामाजिक न्याय को ही आंख दिखा डाली है। दरअसल नीतीश कुमार उस वक्त लालू यादव से बहुत नाराज चल रहे थे। वे जनता दल में थे जरूर, लेकिन वैशाली में चुनाव प्रचार तक के लिए नहीं गए, यानी अपने समर्थकों को खामोश इशारा कर दिया कि उनको करना क्या है, नहीं तो लालू यादव को उस वक्त चुनौती देना आसान काम नहीं था। वैशाली की जीत ने आनंद मोहन को और ज्यादा बंदूकधारी, और ज्यादा आक्रामक और ज्यादा निरंकुश बना दिया।
आनंद मोहन के साथ छोटन शुक्ला जैसा गैंगस्टर और हिस्ट्री सीटर भी जुड़ गया, जो उन्नीस सौ पंचानवे के चुनाव में केसरिया विधानसभा सीट से चुनाव लड़ना चाह रहा था। लेकिन दोस्तों, 4 दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे को उसकी गोली मारकर हत्या कर दी गई। अगले दिन जब छोटन शुक्ला की शव यात्रा मुजफ्फरपुर से निकल रही थी तो उस भीड़ में गोपालगंज के डीएम जी कृष्णैया फंस गए। कृष्णैया को गाड़ी से खींच लिया गया, उनकी कार पलट दी गई। उन्हें भीड़ तब तक पीटती रही जब तक वे अधमरे नहीं हो गए। बेहोश हो जाने के बाद भी कृष्णैया के सिर को पत्थरों से कुचल दिया गया था। आनंद मोहन पर आरोप लगा कि इसके सूत्रधार वही थे। जी कृष्णैया आंध्र प्रदेश के बेहद गरीब परिवार से आने वाले एक युवा दलित अफसर थे। बहुत मुश्किल से उन्होंने पढ़ाई की थी, लेकिन राजपूतों और भूमिहारों का नेतृत्व कर रहे आनंद मोहन से एक दलित का डीएम होना बर्दाश्त नहीं हो रहा था। इस मामले में आनंद मोहन को दोषी ठहराया गया। ये बात अदालत में साबित हो गई कि उनके ही उकसाने पर छोटन के छोटे भाई भुटकुन ने कृष्णैया की कनपटी पर गोली मार दी। आनंद मोहन के माथे पर कानून ने हत्यारा लिख दिया था। यहाँ से आनंद मोहन की जिंदगी भी बदलती है और सियासत भी। उन्नीस सौ पंचानवे के विधानसभा चुनाव में आनंद मोहन खुद तीन जगह से लड़े और हर जगह से हारे। इससे हताश होकर हत्यारे आनंद मोहन ने नीतीश की समता पार्टी में अपनी पार्टी बिहार पीपुल्स पार्टी का विलय कर दिया। इसके अलावा उनके पास कोई रास्ता भी नहीं था। इसका फायदा ये हुआ कि वो उन्नीस सौ छियानवे का लोकसभा चुनाव जीत गए। इसके बाद उन्होंने उन्नीस सौ अंठानवे का भी चुनाव जीता, लेकिन उसके बाद दोस्तों वो कोई चुनाव जीत नहीं पाए। उनकी पत्नी लवली आनंद ने हर दल का दरवाज़ा खटखटाया, किसी दल का दरवाज़ा नहीं छोड़ा और आखिरकार आनंद मोहन का परिवार उसी लालू यादव की पार्टी के दरवाजे पर खड़ा हो गया जिसकी हस्ती मिटाने के लिए उन्होंने बंदूक का रास्ता पकड़ा था। कितनी अजीब बात है कि उसी आनंद मोहन को लालू यादव के बेटे तेजस्वी के सामने गिड़गिड़ाना पड़ा कि उनकी रिहाई में अड़ंगा ना लगाएं। और अंत में दोस्तों एक और ज़बरदस्त बात, एक दलित अफसर को किसी मवाली की तरह मार देने वाले आनंद मोहन का दावा है कि उन्हें जानवरों से बहुत प्यार है। जब वे एक बार पेरोल पर बाहर निकले तो एक बिल्ली को लेकर आए थे। बताते हैं कि उस बिल्ली को वो जेल में अपने साथ रखते थे। उनकी दबंग राजनीति और एक दलित आईएएस अधिकारी की हत्या के अपराध को देखकर आप कह सकते हैं कि आखिर बिल्ली भी बाघ की मौसी ही होती है। राजनीति भी कितने दिलचस्प मोड़ों से होकर गुजरती है ना। एक नई राजनीतिक दास्तां के साथ मैं फिर आऊँगा। इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है कि यूट्यूब पर Article19India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए कि हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और ऐसे ही तमाम सियासी किस्सों के साथ, राजनीतिक दास्तां के साथ हाजिर होंगे। ट्विटर हैंडल है Article 19 underscore India, इसको भी आप फॉलो कीजिए। नमस्कार।